कैसे हो आप लोग? दोस्तों, अगर आपका YouTube channel डेड हो चुका है या फिर आपके YouTube channel पर लाइक्स, व्यूज, सब्सक्राइबर वगैरह नहीं मिल रहे हैं या फिर आपने बहुत सारे YouTube channel create कर रखे हैं, अब आप अपने अनयूजुअल YouTube channel को डिलीट करना चाहते हो परमानेंटली और उसी E-mail I'd से एक नया channel create करना चाहते हो, तो गाइस ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज मैं आपको बिल्कुल आसान तरीका बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने अनयूजुअल YouTube channel को डिलीट कर सकते हो। अगर आपके YouTube channel पर व्यूज, लाइक, सब्सक्राइब वगैरह कुछ नहीं मिल रहा है तो आप अपने YouTube channel को डिलीट करके सेम E-mail I'd से तुरंत अपना एक नया YouTube channel कैसे ओपन कर सकते हो, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe कर देना। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि YouTube channel कैसे डिलीट किया जाता है और सेम E-mail I'd से तुरंत एक मिनट के अंदर अपना नया YouTube channel कैसे फिर से आप ओपन कर सकते हो। सो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस अपने अनयूजुअल YouTube channel को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में YouTube स्टूडियो ओपन करना होगा। YT स्टूडियो नहीं, YouTube स्टूडियो ओपन करना होगा। कैसे होगा, इसके लिए आपको अपने फ़ोन में गूगल या क्रोम को ओपन करना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे टाइप करना है यूट्यूब स्टूडियो, फिर यहाँ पे आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक कर देना है। लेकिन गाइज अगर आपने अपने फ़ोन में YT स्टूडियो एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है तो गाइज आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है, क्योंकि अगर आपने YT स्टूडियो इंस्टॉल किया है और आप यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक करोगे तो आपका YT स्टूडियो ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। तो गाइज आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है अगर आपने YT स्टूडियो इंस्टॉल किया है तो। अगर नहीं किया है तो आप यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पे मैं लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ, आप चाहे तो यूट्यूब स्टूडियो पर भी क्लिक कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपके फ़ोन में यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे गाइज करना क्या होगा, आपको यहाँ पे कॉर्नर में एक प्रोफाइल का आइकन बना हुआ दिखाई देगा, नहीं आपके चैनल का आइकन बना हुआ दिखाई देगा, आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे स्विच अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। अब आपके फ़ोन में जितने भी यूट्यूब चैनल होंगे, जितने भी E-mail I'd वगैरह होंगे, वो सब आपको यहाँ पे शो करेगा। तो गाइज आप जिस चैनल को डिलीट करना चाहते हो आपको उस चैनल को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो गाइज यहाँ पे मैं एक चैनल सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसको मुझे अभी यहाँ पे डिलीट करना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइज उस चैनल का डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा, यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद गाइज आपको अपने चैनल को डिलीट करना है। तो गाइज आपको यहाँ पे नीचे कॉर्नर में एक आइकन बना हुआ दिखाई देगा सेटिंग का। तो गाइज आपको यहाँ पे सेटिंग के आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो गाइज आपको अपने चैनल को डिलीट करना है। तो गाइज आपको यहाँ पे चैनल का एक ऑप्शन मिलेगा सेकंड नंबर पर। तो गाइज आपको चैनल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग का। तो गाइज आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग पे क्लिक कर देना है। फिर गाइज इसको स्लाइड करते हुए नीचे आना है।
नीचे आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज यूट्यूब अकाउंट और नीचे होगा रिमूव यूट्यूब कंटेंट। तो गाइज आपको यहाँ पे रिमूव यूट्यूब कंटेंट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइज थोड़ा सा प्रोसेसिंग लगा, फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड ऐड करने को मांगेगा। तो गाइज यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड ऐड कर देना है। लेकिन गाइज अगर आपने अपने ईमेल आईडी में पासकी वाला ऑप्शन यहाँ पे इनेबल किया होगा तो गाइज यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको अपना फिंगर टच करना है। तो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे या ओपन हो जाएगा, ईमेल आईडी का पासवर्ड ऐड करने को नहीं मांगेगा। अगर आपने पासकी वाला ऑप्शन नहीं इनेबल किया है तो गाइज आपको यहाँ पे अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड ऐड करना होता है। गाइज अगर आप अपने ईमेल आईडी के पासवर्ड को भूल गए हैं तो उसे कैसे रिकवर किया जाता है ये मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बता रखा है, जिसका लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन में आपको शो कर रहा होगा। आपको इस पर क्लिक करके अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड आप आसानी से चेंज कर सकते हो। लेकिन गाइज यहाँ पे मैंने पासकी वाला ऑप्शन इनेबल कर रखा है, तो गाइज यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अगर आपको इनेबल होगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे गाइज आपको अपना पासवर्ड ऐड करना है, अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड ऐड करना है। तो गाइज यहाँ पे आप अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड ऐड करते हो या फिर पासकी के द्वारा आप अपने फिंगर को यहाँ पे टच करते हो तो गाइज आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे गाइज करना क्या होगा, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक होगा I want to hide my channel, एक होगा I want to permanently delete my content. तो गाइज आपको यहाँ पे करना क्या है, अगर आप अपने चैनल को कुछ समय के लिए यहाँ पे हाइड करना चाहते हो तो आप यहाँ पे हाइड कर सकते हो, बाद में इसे आप फिर से ओपन कर लोगे। लेकिन गाइज अगर आपको अपने चैनल को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना है, यानी अपने चैनल को परमानेंटली डिलीट करके उसी ईमेल आईडी से एक नया channel create करना है, तो गाइज आपको यहाँ पे I want to permanently delete my content पे क्लिक करना होता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे शो करेगा कि आपके YouTube channel पर जितने सब्सक्राइबर हैं, जितने वीडियोज हैं, सब कुछ यहाँ से उड़ जाएगा। यानी जितने भी सब्सक्राइबर वगैरह हैं या फिर जितने वीडियो आपने अपलोड किया है, सारा कुछ यहाँ से आपका डिलीट हो जाएगा। तो गाइज आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है कि आपको अपने चैनल को डिलीट करना है या फिर उसको हाइड करना है, यहाँ पे कंफर्म कर लेना है। कंफर्म करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे डिलीट माई कंटेंट पे क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे डिलीट माई कंटेंट पे क्लिक करोगे तो आपको अपने ईमेल आईडी को यहाँ पे ऐड करना होता है। आपका ईमेल आईडी यहाँ पे ऊपर शो करेगा, आपको उसी ईमेल आईडी को यहाँ पे पेस्ट कर देना है, यानी उसी ईमेल आईडी को चाहे आप कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो या फिर यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को ऐड कर देना है। फिर इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे डिलीट माई कंटेंट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपका YouTube channel हमेशा हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो गाइज आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि जब आप अपने चैनल को यहाँ पे डिलीट कर देते हो तो आपका कंटेंट, आपका YouTube channel दोबारा नहीं आएगा। अब आपको यहाँ पे गाइज करना क्या है, यहाँ पे आपका चैनल हो गया है डिलीट। अब मैं अपने यूट्यूब में जाता हूँ, यहाँ पे आपको दिखाता हूँ।
यूट्यूब को ओपन करके यहाँ पे दिखाता हूँ जो मेरा चैनल था यहाँ पे मैंने डिलीट कर रखा है। यहाँ पे गाइज आपको 5 से 10 मिनट तक वेट करना होता है, तब आपका चैनल यहाँ पे डिलीटेड शो करता है। तो गाइज मैं इस चैनल को यहाँ पे ओपन करता हूँ, देखिएगा यहाँ पे मैंने चैनल को ओपन कर रखा है, अभी यह चैनल डिलीट नहीं हुआ है। यहाँ पे इसे डिलीट होने में 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा, या फिर कई बार ऐसा होता है गाइस 2-4 मिनट में या डिलीट हो जाता है, आपको यहाँ पे शो करने लगता है। लेकिन जो नया चैनल क्रिएट करने का ऑप्शन देता है वह लगभग 30 मिनट का टाइम लेता है, या फिर मतलब 30 मिनट के अंदर अंदर आपको यहाँ पे नया चैनल क्रिएट करने का ऑप्शन दे देगा। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो अभी यहाँ पे शो कर रहा है कि this channel does not exist. तो गाइस यहाँ पे आपको आधे घंटे के अंदर अंदर हो सकता है 10-15 मिनट ले ले या 5 मिनट ले ले, इसके बाद आप यहाँ पे नया चैनल क्रिएट कर पाओगे। लेकिन गाइस अगर आप तुरंत इसे करना चाहते हो, मतलब तुरंत नया चैनल क्रिएट करना चाहते हो, तो आपको करना क्या है, फिर से आपको अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैं इसे हटा देता हूँ। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद गाइज आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो में जाना है। यहाँ पे आने के बाद गाइज फिर से आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो को ओपन कर लेना है। जिस चैनल से आपने डिलीट किया है वही चैनल से आपको यहाँ पे लॉगिन करना होता है। फिर इसके बाद गाइज देखिएगा आपके सामने तुरंत से यहाँ पे ऑप्शन देने लगता है कि आपका YouTube channel यहाँ पे आप नया YouTube channel create कर सकते हो। लेकिन गाइज आपको ऐसा नहीं करना है, मेरी सलाह मानिएगा, आपको आधे घंटे तक वेट करना होता है। जब तक कि यहाँ पे यूट्यूब में ना शो करने लगे तब तक आपको अपने YouTube channel को यहाँ पे नहीं क्रिएट करना है। गाइज यहाँ पे देखिएगा जैसे मैंने क्रोम ब्राउजर में ओपन किया, फिर यहाँ पे मैंने अपने YouTube channel में ओपन किया, मतलब यूट्यूब में ओपन किया जो यूट्यूब ऐप है, तो यहाँ पर भी देने लगा नो चैनल। अब यहाँ पे मैं नया एक चैनल क्रिएट कर सकता हूँ। अब आप अपने YouTube channel को ओपन कर सकते हो, चाहे तो आप अपने यूट्यूब ऐप में जाके इसे ओपन कर सकते हो या फिर आप अपने यूट्यूब स्टूडियो से इसे ओपन कर सकते हो। जब आप यूट्यूब स्टूडियो में आइएगा तो आपको यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। तो गाइज ऑटोमेटिक आपको कुछ नहीं करना होता है, बस आपको यहाँ पे ऐसा इंटरफेस शो करेगा। अब आपको यहाँ पे गाइज करना क्या है, बस आपको अपने चैनल का नाम ऐड करना है, क्रिएट ए चैनल पे क्लिक कर देना है। तो गाइज यहाँ पे आपका चैनल क्रिएट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपका YouTube channel create हो जाएगा। और इसमें क्या इंपॉर्टेंट सेटिंग है, मतलब अपने YouTube channel को सही तरीके से कैसे बनाया जाता है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है। इसके लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में आपको शो कर रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करके देख लेना है कि नया YouTube channel बनाने का सही तरीका क्या है और कैसे आप अपने YouTube channel को ग्रो कर सकते हो। सो गाइस अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe कर देना।